हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS हिंदी में। मेरा नाम है Atul Jain. UPSC की तैयारी करते हुए हम लोग अक्सर एक बेसिक गलती जो करते हैं वो ये करते हैं कि हम लोग ये भूल जाते हैं कि आखिरकार है तो ये एक जॉब का एग्जाम। भाई ऐसा मान के चलिए, देखिए आमतौर पे UPSC अगर आपने क्रैक किया तो आपको क्या मिलेगा? आपको कोई डिग्री तो मिलेगी नहीं, ना ही आपको कोई सर्टिफिकेट मिलेगा, ना ही आपको कुछ और अन्य सुविधा कुछ और मिलेगी। UPSC अगर आप क्रैक करते हैं तो आपको एक नौकरी मिलेगी। तो बेसिकली जैसे आप किसी कंपनी में नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं उस तरह का ही एक जॉब एप्लीकेशन है। बस ये है क्योंकि ये जॉब एप्लीकेशन जो है ये भारत की शायद सबसे अच्छी नौकरी के लिए है, इसीलिए ये परीक्षा की प्रक्रिया थोड़ी जटिल है, ये उतनी आसान नहीं है, ये जो है सरलता के साथ नहीं होता, थोड़े कॉम्प्लिकेशन के साथ इसको लिया जाता है। तो अब, अब एक बार ये बात क्लियर हो गई कि UPSC जो है वो है क्या, वो एक, एक तरह से जॉब का, एक जॉब का देने का तरीका है। सरकार को नौकरी देनी है, उसके लिए वो प्रत्याशी ढूंढ रही है और उसके लिए एग्जाम जो है वो कराती है। अब होता क्या है, इसकी तैयारी में एक जो क्लासिक गलती हम में से बहुत सारे लोग करते हैं वो ये करते हैं कि अगर किसी कंपनी में हमें नौकरी के लिए अप्लाई करना हो तो हम दुनिया भर की उस कंपनी के बारे में जानकारी लेके जाते हैं कि भैया ये कंपनी करती क्या है, क्या-क्या प्रोडक्ट बनाती है, किस तरह के लोग इन्हें चाहिए। लेकिन UPSC की तैयारी के लिए हम ऐसा कभी सोचते ही नहीं। क्या आपने कभी सोचा कि UPSC को चाहिए क्या? वो जब एक आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, आईएफएस ये नौकरियों के लिए प्रत्याशी ढूंढ रही है तो उसे कैसा आदमी चाहिए, उसे कैसा प्रत्याशी चाहिए, कैसा विद्यार्थी चाहिए जो एक अच्छा अफसर बने। तो आज जो है अगले 5 से 10 मिनट में मैं आपके सामने ये रहस्य खोलने वाला हूं कि UPSC दरअसल ढूंढ क्या रही है, ताकि आप लोग अपने व्यक्तित्व के उन क्षेत्रों पर काम कर पाएं और अपने आप को उस नौकरी के अनुकूल बना पाएं। इस चर्चा को शुरू करने के पहले मैं आपको बता दूं कि भाई StudyIQ IAS के चूंकि 10 वर्ष जो हैं वो पूरे हो गए हैं, तो हमारा एक ऑफर चल रहा है जिसमें हमारे सारे कोर्सेज पर आपको वैलिडिटी डबल होके मिल रही है। यानी कि हमारा जो P2I Pratigya plus batch है उसमें अगर आप AJLIVE कोड लगाकर जुड़ेंगे तो भैया आपको मिल जाएगा साढ़े इक्कीस हजार रुपए का अभी, और इसकी वैलिडिटी आमतौर पे 18 महीने होती है, अब है 36 महीने यानी कि 3 साल। अभी कोर्स लेंगे तो 2027 के सितंबर तक आपके साथ ये कोर्स रहेगा सिर्फ 21,500 रुपए में अगर आप AJLIVE लगाएंगे। याद रखिएगा इस बैच से आप तुरंत जुड़ सकते हैं, 19 सितंबर सुबह 8 बजे से शुरू हो रहा है, लेकिन ये ऑफर केवल 15 तारीख तक है।
ऐसे ही अगर आप हमारे लॉन्ग टर्म बैच से जुड़ना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म बैच जो है वो 2026 और 2027 वाले विद्यार्थियों के लिए है, तो आपको ये बैच जो है 2026 वाला 29,000 में, 2027 वाला 35,000 में मिल जाएगा। AJLIVE कोड लगाकर 2026 वाला 4 वर्ष के लिए वैलिड होगा, 2027 वाला 5 वर्ष के लिए वैलिड होगा। तो जो भी बैच आपके लिए सूटेबल हो आप उससे तुरंत जुड़ जाएं, ये मैं आपसे आग्रह करता हूं। चलिए अब एक बार जल्दी से समझने की कोशिश करते हैं कि UPSC वास्तविकता में ढूंढ क्या रही है। जैसा कि आपको मैंने बताया कि UPSC क्या है, बेसिकली एक जॉब देने की प्रक्रिया है कि नहीं है। भाई वो प्रक्रिया बड़ी लंबी चौड़ी है, बड़ी जटिल है, इसलिए हमने उसको थोड़ा सा एक हवा जैसा बना रखा है, लेकिन है तो जॉब देने की ही प्रक्रिया कि भाई नौकरी देनी है सरकार को, देश के कुछ बहुत बड़े बहुत शीर्ष पद हैं जो देश को चलाने में सहयोग करते हैं, ऐसे पदों के लिए सरकार को नौकरी देनी है, तो ये नौकरी देने के लिए सरकार क्या करती है, परीक्षा कराती है। अब मान लीजिए अगर आप किसी कम-, जैसे आप मान लीजिए आप StudyIQ में ही नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं, मैं आपको एग्जांपल देता हूं, StudyIQ में भी बहुत लोग नौकरी करते हैं। मान लीजिए आप StudyIQ में नौकरी देने के, नौकरी के लिए अप्लाई करते हैं, तो अब अगर मान लीजिए आप किसी फैकल्टी की पोजीशन के लिए अप्लाई करते हैं, आपको लगता है कि आप इतिहास बहुत अच्छा पढ़ा सकते हैं, आप इतिहास की फैकल्टी के लिए अप्लाई करते हैं, तो यार आप जब इंटरव्यू देने आओगे तो आप अपने इतिहास के ज्ञान को ब्रश अप करके आओगे कि नहीं आओगे? आप थोड़ा सा ऐसा बताने की कोशिश करोगे कि मैं इतिहास में मेरी बहुत रुचि है, थोड़ा सा रिवीजन भी करोगे, अपना एकेडमिक पक्ष जो है वो हमारे सामने ज्यादा रखोगे, इंटरव्यू पैनल के सामने ज्यादा रखोगे। ये बात सही है कि नहीं है? ऐसे ही मान लीजिए आप, भाई हमारे यहां इतने सारे प्रोग्राम चलते हैं, कोडिंग चलती है, सॉफ्टवेयर बनते हैं बहुत सारे, भाई जो प्रोग्राम आप तक पहुंचते हैं ऐसे थोड़ा ना पहुंचते हैं। मान लो आप हमारी टेक टीम में शामिल होना चाहते हो तो आप अपने रिज्यूमे पर टेक्निकल बातें ज्यादा लिखोगे। आप जो है भाई हमारी ऐप कौन से प्लेटफॉर्म पे चलती है, कैसे फंक्शन करती है, उसके बैकग्राउंड में क्या-क्या प्रोग्राम्स हैं, क्या-क्या उसमें बग्स हैं, क्या-क्या आप उसको सुधार सकते हो, ये सारी चीजें आप सोच के लाओगे। ये तो बेसिकली जो नौकरी की आवश्यकता है, किसी भी नौकरी के लिए अप्लाई करने के लिए आप क्या करते हो, जो नौकरी की मांग है और जो आपका व्यक्तित्व है, उन दोनों में आप साम्यता ढूंढते हो कि नहीं ढूंढते हो कि यार नौकरी की मांग यह है कि ऐसा व्यक्ति चाहिए, मेरे पास ये वाली स्किल है तो मैं अपनी ये वाली स्किल दिखाऊंगा। कई बार तो स्किल नहीं भी होती, लोग तब भी फेक करते हैं कि नहीं मेरे को तो बहुत अच्छा आता है, दो चार चीजें रट के चले आते हैं, वही बोलते रहते हैं बार बार। ऐसे इंटरव्यू बहुत लिए हैं मैंने, आपने भी, आप, आप लोग भी जानते होंगे इस बात को। तो भाई इस तरह से, तो ये तो एक सामान्य प्रक्रिया है।
तो बेटा सवाल यह है कि जब आप देश की सबसे बड़ी नौकरी के लिए अप्लाई कर रहे हो, यह वाला एनालिसिस आप तब क्यों नहीं कर रहे? तो सवाल यह है, यह शायद हम इसलिए नहीं करते कि अपना व्यक्तित्व तो हमको पता है, लेकिन इस नौकरी की मांग क्या है यह हम जानते ही नहीं हैं। यह हमें किसी ने बताया ही नहीं है कि UPSC जो है वो किस तरह का व्यक्ति ढूंढ रही है, यह हम नहीं जानते। हमको अक्सर ऐसा लगता है कि UPSC ढूंढ रही है ब्रिलियंट लोग जो बहुत पढ़ने वढ़ने में अच्छे हों, टॉपर हों। यार इससे बड़ा झूठ कुछ नहीं हो सकता। देखो दुनिया में टॉपर्स को हायर करना, टॉपर्स को रिक्रूट करना सबसे आसान काम है। भाई UPSC ये कर सकती है, भारत के भाई UPSC को हजार लोग चाहिए होते हैं, भारत के 100 शीर्ष कॉलेजों में जाए एनआईआरएफ रैंकिंग के हिसाब से हर कॉलेज से 10-10 टॉपर्स को हायर कर ले, तो UPSC का सारा रिक्रूटमेंट एक हफ्ते में खत्म हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? लेकिन UPSC खुद साल भर लंबा एग्जाम कराती है। क्यों कराती है यार? अगर उन्हें टॉपर ही चाहिए तो देश के 100 शीर्ष कॉलेज से 10-10 बच्चे हायर कर ले, काम खत्म हो गया। आईआईटी से, आईआईएम से, एम्स से, जेएनयू से, दिल्ली यूनिवर्सिटी से, जो भी शानदार कॉलेजेस हैं वहां से 10-10 बच्चे लो, काम खत्म। पर ऐसा तो नहीं करना, ऐसा तो नहीं करती। ऐसा करना कितना आसान है भाई, हफ्ते भर में 10 दिन के अंदर UPSC का पूरा प्रोसेस खत्म हो जाएगा। पर UPSC ऐसा नहीं करती, टॉपर्स को वो नहीं ढूंढ रही है। आप अगर UPSC के मेरिट लिस्ट भी देखेंगे, हां ये बात सही है कि टॉपर सेलेक्ट होते हैं, पर टॉपर अपने वर्क एथिक के कारण सेलेक्ट होते हैं क्योंकि उनको परिश्रम करने की आदत होती है। तो UPSC बेटा क्या ढूंढ रही है, इसका जो एक क्लू है, जो एक संकेत है, जो एक छोटा सा सबूत हमको हिंट जो मिलता है, वो हिंट UPSC के सिलेबस में मिलता है। कभी आप में से किसी ने सोचा कि यार UPSC के पाठ्यक्रम में अगर आप UPSC का सिलेबस देखें, अगर आप UPSC का पाठ्यक्रम देखें तो यार कितने सारे विषय हैं। मतलब इतिहास है, भूगोल है, ये तो मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है ना, राज व्यवस्था है, आपका अर्थशास्त्र है, मतलब मैं लिखते लिखते थक जाऊंगा यार, इतनी सारी चीजें हैं। आ, कला एवं साहित्य है, आ, विज्ञान एवं तकनीक है, एनवायरनमेंट है, मैथ है, इंग्लिश है, एथिक्स इंटेग्रिटी एंड एप्टीट्यूड है, वैकल्पिक विषय है, दुनिया भर की चीजें आपसे पढ़वाते हैं। क्यों पढ़वाते हैं यार? लॉजिकली सोच के देखिए, दुनिया भर की चीजें आपसे इतना सारा, इतना सारा सिलेबस जो करंट अफेयर्स है, इतना सारा सिलेबस आपसे पढ़वाते हैं यार, और फिर आपकी परीक्षा लेते हैं यार। मतलब क्या चाहते क्या है, इतनी सारी चीजें क्यों पढ़वा रहे हैं यार? कभी लॉजिकली सोचा? बेटा इसका तात्पर्य यह है, देखो उनको पता है कि कोई भी विद्यार्थी इन सारे विषयों में इंटरेस्टेड नहीं हो सकता, ये तो ह्यूमनली पॉसिबल नहीं है। जैसे मैं अपनी बात करूं तो मेरे को यार चलो राजव्यवस्था अच्छी लगती है, अर्थशास्त्र अच्छा लगता है, मेडिवल हिस्ट्री तो बहुत खराब लगती है यार मेरे को, एनवायरंमेंट से मेरे को बड़ा डर लगता है। भाई ये तो हर व्यक्ति की अपनी पसंद है, नापसंद है, किसी की कुछ पसंद है, किसी की कुछ पसंद है, लेकिन हर व्यक्ति को सब कुछ तो पसंद नहीं हो सकता, यह बात क्लियर है।
तो UPSC आपकी इससे बेटा वो आपका चरित्र जांचती है, आपका कैरेक्टर जांचती है। कैरेक्टर का मतलब क्या है कि UPSC ये जानना चाहती है कि जो काम आपको पसंद है वो तो आप कर लोगे, हम जानते हैं, लेकिन जो काम आपको पसंद नहीं भी है, एक दिए हुए समय सीमा में क्या आप उस काम की ठीक-ठाक नॉलेज प्राप्त कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते। बस बस ये एक स्किल है जो UPSC जांचती है और बस यही एक स्किल है जो आपको आईएएस ऑफिसर की तरह चाहिए होगी और कोई स्किल नहीं चाहिए होगी। बस ये एक स्किल है। मैं आपको एग्जांपल देता हूं। आप में से कोई विद्यार्थी होगा जो इतिहास में जिसने बीए एमए किया होगा, अब वो बन जाएगा कलेक्टर किसी जिले का। कलेक्टर बनने के बाद आपके जिले में कहीं पर कंस्ट्रक्शन चल रहा है सड़क का, आपको कहा जाएगा, आपको कोई बताएगा कि सर कलेक्टर साहब आपके जिले में तो भ्रष्टाचार चल रहा है, वो सड़क में तो घटिया क्वालिटी का सामान यूज हो रहा है। अब कलेक्टर होने के नाते आपकी ड्यूटी है कि आप वहां जाके क्वालिटी चेक करो। आप कौन सा सिविल इंजीनियर हो? क्या आपको यह कहने का अधिकार है कि यार मैं तो सिविल इंजीनियर नहीं हूं, मैं तो इतिहास पढ़ा है, मेरे को तो बाबर के बारे में सब पता है, मेरे को तो महाराणा प्रताप के बारे में पता है, मैं तो नहीं जानता सड़क कैसे बनती है, तो मैं तो चेक नहीं करूंगा। क्या यह कहने का आपको अधिकार होगा? नहीं होगा। आपसे अपेक्षा यह होगी कि जो विषय आपको नहीं भी आता, आपके पास पूरी टीम होगी, आपके पास पूरा, अ, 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 लोक निर्माण विभाग के सारे इंजीनियर्स होंगे, आप उनसे बात कीजिए, मशवरा कीजिए, विमर्श कीजिए, लेकिन आपको जो विषय नहीं भी आता उसके बारे में आपको जल्दी से, बहुत जल्दी से इतना ज्ञान बटोरना होगा कि आप वहां जाकर जांच कर पाएं, सुपरविजन कर पाएं। अगर आप ऐसा कर पाएंगे तो आप एक सफल अफसर बनेंगे, अगर आप ऐसा नहीं कर पाएंगे तो आप एक सफल अफसर नहीं बनेंगे। थोड़ा सा रिलेट कर पा रहे हो? यहां पर क्या है, इतिहास आपको पसंद है, भूगोल सख्त नापसंद है, तो इतिहास तो बढ़िया कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन महीने भर के समय के अंदर ही भूगोल, भूगोल की भी इतनी जानकारी तो करनी ही पड़ेगी कि उससे काम चल जाए। जो विद्यार्थी, तो यहां पे UPSC क्या देखती है कि आप इन सारी चीजों को आप जो है एक साथ एक समयबद्ध तरीके से मैनेज कर पाते हो या नहीं कर पाते। एक कलेक्टर के तौर पे आपके पास हजारों काम होंगे, आप उन्हें कैसे मैनेज करते हो यह आपकी परीक्षा है, और यह परीक्षा आपको वास्तविकता में फील्ड में देनी है जब आप अफसर बन जाओगे। मैं अक्सर अपने विद्यार्थियों से यह कहता हूं जो इंटरव्यू वगैरह के लिए मिलते हैं मेरे से कि UPSC की जो ट्रेनिंग होती है वो लबासना में शुरू नहीं होती है, वो आपकी शुरू हो चुकी है साल भर पहले।
जब से आपने गंभीरता से इस परीक्षा की तैयारी करनी शुरू कर दी, आपकी UPSC की ट्रेनिंग शुरू हो गई है, आपकी आईएएस बनने की ट्रेनिंग शुरू हो गई है। क्योंकि यह प्राथमिक स्किल है जो आपको सीखना पड़ेगा कि एक सीमित समय के अंदर क्या मैं विषयों को ठीक से पढ़ सकता हूं या फिर नहीं। तो अगली बार जब आप सोच रहे हो कि यार ये विषय तो बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, याद रखिए जब नौकरी करने जाओगे तो यही चुनौती आएगी, तब ना कहने का विकल्प नहीं होगा। तो वो ना कहने का विकल्प आज भी नहीं होना चाहिए। ना कहने का विकल्प जो है वो अभी भी नहीं है आपके पास। काम चलाऊ ज्ञान तो आपको लगेगा ही लगेगा, इससे आपका चरित्र निर्माण होता है और ये चरित्र वो चीज है जो UPSC देख रही है, ये वो चीज है जो UPSC आप में ढूंढ रही है प्राथमिक तौर पर लिखित परीक्षा के माध्यम से। ये बात समझ में आ गई? अगर समझ में आ गई तो एक बार 15 मिनट कम से कम इस चीज पर चिंतन कीजिएगा, उसके बाद आगे की पढ़ाई शुरू कीजिएगा। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतनी ही चर्चा मेरे को आपसे करनी थी। अब आपको जल्दी से बता देता हूं कि भाई हमारा लॉन्ग टर्म बैच जो है 16 तारीख सुबह 8 बजे से शुरू हो रहा है 2026-27 के लिए। 15 तारीख तक वैलिडिटी दुगनी है भाई, इस ऐसा मौका नहीं मिलेगा, AJLIVE कोड लगा के जुड़ जाओ। और अगर हमारा प्रतिज्ञा प्लस बैच आपको चाहिए तो भाई ये जो है 19 तारीख सुबह 8 बजे से शुरू हो रहा है, AJLIVE कोड लगा के आप इससे भी तुरंत जुड़ सकते हैं। ये भाई इसकी भी वैलिडिटी अब 3 वर्ष तक है, केवल 21,500 में आपको मिल जाएगा। आज ही AJLIVE कोड लगा के जुड़िए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।